नमस्टबर दोस्तों आप सब दोफिक आप का पॉलर टेक्झ नेए स्हली तरूवागत हैं दोस्तों आज हम Time and Distance का फặफ पार्ट लेकर आएं Time and distance के Questions का 5th पार्ट लेकर आएं और दोस्तों इस 5th पार्ट में हम एक और question कराएंगे तो चलिए दोस्तो देखते हैं 5th question 5th part और इससे पहले आपने हमारे चार पार्ट नहीं देखें तो दोस्तो ज़रूर देखें 4 part काफी important है आपकी basic skills को develop करेंगे किस परकार से आपको time and distance की questions को solve करना है क्योंकि time and distance से question अमेसा आता है और काफी कटिन माना जाता है दोस्तों आप लोग के साब से क्योंकि यह chapter नहीं रहता है आपके लिए तो चले दोस्तों सुरू करते हैं हम 5th part और इससे पहले 4 part जरूर देखें दोस्तों 5th question हमारा कहता है कोच इस पिकार से कि a train passes a telegraph post in 40 seconds at a rate at a rate 36 km per hour at a rate of 36 km per hour then the length of the train is then the length of the train is तो दोस्तों यहां पर rate कहने का मतलब है rate तो दोस्तों आप इससे पकार से जान सकते 36 km per hour दिये गाए मतलब यह हमारा speed दिये गई है rate यह speed हमारी बराबर होती है speed को rate कहा दी जाता और rate को अभी speed कहा दी जाता है अब आते हैं दोस्तों आगे कि मतलब 40 seconds मैं telegraph post मतलब मान लीजी ए heel heat पॉस्ट है आपकी तो यहां से एक train is यह तेलिग्राफ पोस्ट पास करती है तो दोस्त उस्सें पूछा गया है कि लेंथ ऑफ ट्रें यहालेंट राभी है as compared to train तो दोस्तों जो उसे अपनी लेंद को पार करने में समय लगा रहता है वही हमारा टाइम रहता है कि उसे अपनी लेंद पार करने में उसी स्पीड से कितना टाइम लगा तो हमें यहां पे टाइम दिया गया है 40 सेंड 40 सेंड और स्पीड दी गई हमें 36 किलोमीटर पर जे हैं सोलिशन सबसे पहले हमें देखना है कि हमारी टाइमिंग डिया और जो स्पीड दी गई क्यों प्रशर किया लग सकते हैं आपको पता है एक क्लो मेंağıर में कितने मीटर रहते हैं POL हमारे कितने मीटर रहते हैं और हमारे सेकेंड ले तो गे एक हाऊर में हमारे 60 मिनिट रहते हैं वो 60 मिनिट में 60 सेकंड रहते हैं तो 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा और यह 10 अपन 36 आएगा 10 अपन 36 आएगा और दोस्तों यह 36 से कटेगा यह 5 बार 18 तो दोस्तों यह 5 बार 18 आएगा यह 5 बार 18 आएगा कुछ आगा हमारा है तो इसे हम डीट लिख सकते हैं 5 Bar 18 से मेल्डिप्राय करेंगे तो や अब हमारा मीटर पर सेक्ड में कनवर्ड हो जाएगा और मीटर नहीं होता है में चर्वाइब करेंगे मिल्ट्व्लाई दोस्तो veut 12 इमल्ट्व्लाइगा तो यह कुछ इस पकार से आएगा कि 18 2 और 2010 यह आएगा हमारे 10 मीटर पर सेकंड कि स्पीड आ जाए हमारी मीटर पर सेकंड स्पीड आको तो हमारा डिस्टेंस अपन स्पीड बरावर होता है टाइम हमें कर दोस्ट नुकल आई है टैन मीटर पर सेकंड तो हमारा डिस्टेंस निकल आएगी छोई 400 मीटर, यह 400 मीटर हमारी डिस्टेंस रहेगी और यह लेंथ रहेगी हमारी ट्रेन की, यह लेंथ रहेगी हमारी ट्रेन की, दोस्तों जब भी हमारा किसी पोल, किसी टेलिग्राफ पोस्ट या इसी प्रकार की किसी भी पिलर को पार करने की बात आएगी, तो दोस्तों उसकी ल और इस परकार से आपको कनवर्जन भी सीखा आपने कि किलूमीटर पर होड़ को और मीटर पर सेकंड को किस परकार से हम एक दूसरे में इंटर कनवर्ट कर सकते हैं और अब दोस्तों यह हमारा 400 मीटर आच चुका है डिस्टेंस और डिस्टेंस हमारे बराबर है लेंट आफ ट्रेन के तो आप्शन नमबर ए पर टिक लगा देंगे और हमें 4 मार्क्स आसानी से मिल जाएंगे और 4 मार्क्स मिल जाएंगे दोस्तों इसने आसान कोशन के लिए बस आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए इसलिए दोस्तों हमारे चैनल को फॉलो कर सब्सक्राइब करें अभी तक सब्सक्राइब ना करें तो करा हो तो जरूर करें और आप अभी तक हमारे चैनल से जोड़े चुके हैं दोस्तों तो लाइक ज़रू करें अगर वीडियो पसंद आई हो हम इसी प्रकार की कोशन्स लाते रहते हैं और धन्या दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए जै हिंद जै भारत